BJP को अब रोने के अलावा और ये सब बोलने के अलावा क्या बचा है?
बिहार में BJP
बिहार में उल्टा हो गया, यही तो मैं कह रहा हूँ कि अभी हेतु हेतु मत भूत का बात अभी मत करिए। अभी सब लोग पूरा बिहार लगा हुआ है Mahagathbandhan की सरकार बनने का खुशी मनाने में।
जी। नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। नीतीश कुमार फिर से पलट गए हैं, अब फिर Mahagathbandhan की ओर आ गए हैं। मेरे साथ कांग्रेस के राज्यसभा सांसद अखिलेश प्रसाद सिंह हैं। नीतीश कुमार एनडीए को छोड़ करके आप लोगों के साथ फिर से आ गए हैं।
नीतीश कुमार पलटे नहीं हैं, नीतीश कुमार ने भाजपा के अहंकार को आईना दिखाया है और देश के दूस, दूसरे राज्यों को भी एक रास्ता दिखाया है कि इस तरह से भारतीय जनता पार्टी को हराया जा सकता है।
जी। क्या आज के समय में जो कदम नीतीश कुमार ने उठाया, क्या विपक्ष को एक मजबूती देगी सर?
निश्चित रूप से मजबूती हो गई। भारतीय जनता पार्टी का सफाया होना शुरू हो गया।
क्या एनडीए में नीतीश कुमार मुख्यमंत्री थे जब आप लोग सवाल उठा रहे थे, काम नहीं कर रहे हैं, बिहार में कुछ हो नहीं रहा है, क्या Mahagathbandhan में आए हैं तो उनसे उम्मीदें हैं कि कुछ बेहतर करेंगे?
अरे भाई, जब गलत संगति में कोई रहेगा तो उसमें काम थोड़ा ही होता है।
जी।
अब अच्छा संगति में आए हैं, अच्छा डायरेक्शन हो गया, बिहार में बदलाव होगा,
बिहार में बदलाव होगा,
निश्चित रूप से होगा।
लेकिन BJP के लोग कह रहे हैं कि फिर से महाजंगल राज आ गया, लालू यादव के पुराने दिन बिहार में लौटेंगे।
BJP को अब रोने के अलावा और ये सब बोलने के अलावा क्या बचा है? BJP समझ रहे हैं लोग अपनी स्थिति कि अब 2024 में क्या होगा बिहार में, खाता खोलना मुश्किल हो जाएगा।
BJP के लोग सड़कों पे उतरे हुए हैं, आरोप लगा रहे हैं कि नीतीश कुमार ने जनादेश का अपमान किया है, जनादेश एनडीए के साथ था, Mahagathbandhan के साथ चले गए।
जनादेश क्या था उस पूरे बिहार को मालूम है कि किस तरह से जनादेश छीन के और सरकार बनी थी। दस हज़ार वोट का तो फ़र्क था फिर भी दोनों गठबंधन में, यही जनादेश होता है। और हज़ार से कम एक दर्जन लोग Mahagathbandhan के हारे थे। भारतीय जनता पार्टी यही तो करती है, जनादेश शिवसेना की सरकार गिराई, कर्नाटक में सरकार गिराई, मध्य प्रदेश में सरकार गिराने का इन लोगों ने काम किया, तो अब भुगते लोग।
नहीं, बि-, बिहार में नहीं हो पाया, बिहार में BJP
बिहार में उल्टा हो गया, यही तो मैं कह रहा हूँ कि जो काम ये लोग करते थे और डर दिखाते थे अपोजिशन पार्टीज़ के लोगों को, बिहार में उनके साथ वही हो गया,
जी। उल्टा खेला हो गया, एक सवाल यह है सर कि BJP के लोग करें कि नीतीश कुमार 2024 को देख रहे हैं, कांग्रेस के सामने नीतीश कुमार अगर खड़े हो जाते हैं पीएम पद के लिए तो फिर राहुल गांधी क्या करेंगे?
उल्टा खेला हो गया।
अभी हेतु हेतु मत भूत का बात अभी मत करिए। अभी सब लोग पूरा बिहार लगा हुआ है Mahagathbandhan की सरकार बनने का खुशी मनाने में।
जी,
अभी खुशी मनाने दीजिए, फिर 2024 के बाद 24 में किया जाएगा।
चौबीस में किया जाएगा।
बिल्कुल।